उत्पादन में भारी गिरावट का आंकड़ा आने के बाद बढ़ेगा प्याज का दाम। दरअसल प्याज उत्पादन के नए आंकड़ों की वजह से बाजार में दाम बढ़ सकते हैं। किसानों को उम्मीद है कि अगले एक से दो दिन में मंडी में प्याज के भाव में तेजी देखने को मिल सकती है। रबी सीजन का प्याज आने वाला है, ऐसे में इस बार अच्छा मुनाफा मिल सकता है। केंद्र सरकार ने जो आंकड़ा जारी किया है उसके अनुसार पिछले एक साल में प्याज का उत्पादन लगभग सैंतालीस लाख टन कम होने का अनुमान है। जानकारों का कहना है कि जब इतनी बड़ी गिरावट होगी तो हर हाल में दाम बढ़ेगा और इसका फायदा किसानों को मिलेगा। किसानों ने कम दाम से परेशान होकर प्याज की खेती कम कर दी थी, जिसकी वजह से इस बार उत्पादन काफी घट गया है। वहीं उत्पादन का नया आंकड़ा आने से पहले निर्यात बंदी के बावजूद प्याज का न्यूनतम दाम महाराष्ट्र में सात मार्च को दो रुपये से लेकर सोलह रुपये प्रति किलो तक देखने को मिला, जबकि अधिकतम भाव तेईस रुपये प्रति किलो रहा। वहीं राज्य की ज्यादातर मंडियों में प्याज की आवक अब दिसंबर जनवरी के मुकाबले काफी कम हो चुकी है, इसीलिए निर्यात बंदी के बावजूद किसानों को दाम बहुत खराब नहीं मिल रहे। ऐसे में अगर नए आंकड़ों का असर हुआ तो इसमें तेजी से बढ़ोतरी होने का अनुमान है। वहीं कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार पिछले साल प्याज का उत्पादन तीन सौ दो लाख आठ हजार टन था, जिसे साल दो हजार तेईस चौबीस में घटकर दो दो सौ चौवन लाख तिहत्तर हजार टन रहने का अनुमान है। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा चौंतीस लाख इकतीस हजार टन उत्पादन घटा है, जिसकी वजह है कि किसान कई साल से प्याज का दाम बहुत कम पा रहे हैं। जब भी दाम बढ़ता है तो सरकार उसे किसी न किसी प्रतिबंध के तहत घटा देती है। इसीलिए राज्य के किसानों ने नाराज होकर खेती ही बंद कर देने का ऐलान किया था। घाटे के कारण काफी किसानों ने खेती छोड़ दी। कहा जा रहा है कि इसके कारण उत्पादन इतना कम हो गया है। अब बाजार जानकारों को उम्मीद है कि सरकार की तरफ से जो आंकड़ा घोषित किया गया है, इसके बाद से बाजार में प्याज की कीमतों में एक से दो दिन में तेजी बन सकती है। Bureau report, Market Times T V.